1985 की बात है एक गोमती नाम का शहर था जहां राज नाम का एक लड़का रहता था राज के पिता अमरनाथ एक प्रसिद चाय बनाने वाले थे वो चाय जड़ी बूटियों से बनाते थे इसलिए उनकी चाय से लाखों लोगों के खराब गले और अन्य तरह की परेशानियों से राहत मिलती थी राज को पढ़ाने के लिए अमरनाथ ने चाय बेच कर पैसे जोड़े और राज को बाहर विदेश बढ़ने भेज दिया हेलो राज कैसे हो बेटा नमस्ते बाबा, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ बेटा, इस साल तो आखरी एक्जाम है, अब तो तु वापस आ जाएगा ना? हाँ बाबा, मैं इस साल के आखरी तक घर आ जाओंगा ठीक है बेटा, रखता हूँ, तुम अपना एक्जाम अच्छे से देना, और मेरा आशिरवाद हमेशा तुम्हारे साथ है नमस्ते बाबा राज साल के आखरी तक घर लोटाता है, अमरनाथ की तब्यत काफी खराब हो जाती है, और वो राज को अपने पास बिठाते हैं और कहते हैं बेटा, मेरा सपना है कि तु एक बड़ा आदमी बने और खूब पैसे कमाए हाँ बाबा, मैं वादा करता हूँ, कि मैं आपका सपना पूरा करूँगा राज की बात सुनते ही, राज के बाबा की मृत्यू हो जाती है, अमरनाथ की मृत्यू को एक साल हो जाता है, और फिर देखते ही देखते, राज इंटरव्यू देने के लिए जाता है राज तो बताओ तुम्हारी एजुकेशन कितनी है सर मैंने फॉरन से ग्राजुएशन किया है ओके राज और बताओ अपने बारे में सर मैं गोमती का रहने वाला हूँ और मेरे बाबा अमरनाथ आपने सुना होगा गोमती में उनकी बहुती प्रसिदत चाय मिला करती थी राज का इंटर्व्यू काफी समय तक चलता है और दुर्भागे वश उसको सिलेक्ट नहीं किया जाता है राज कई ऐसे और इंटर्व्यू देता है वहाँ भी उसका सिलेक्शन नहीं होता है राज मन ही मन दुखी हो जाता है और अपने दोस्त राम को कॉल करता है हेलो राम कैसे हो मैं ठीक हूँ राज तुम कैसे हो बहुत परिशान लग रहे हो हाँ राम मैं अपने बाबा का सपना पूरा नहीं कर पा रहा हूं जहां भी इंट्रिव्यू देने जाता हूँ, वहां मेरा रिजेक्षन ही हो जाता है, समझ ही नहीं आ रहा, बाबा का सपना पूरा कैसे करूँ राज, तु अपने पापा की तरें उसी चाय का स्टॉल फिर से क्यों नहीं लगा देता? हां राम, तु बिल्कुल सही कह रहा है, मैं चाय का स्टॉल ही लगाऊंगा और बहुत सारे पैसे कमा कर और फिर अपने बाबा का सपना भी पूरा कर दूँगा, रखता हूँ राम राज धीरे-धीरे करके अपने बाबा की चाय का स्टॉल लगाने के लिए तयारी करता है, और पुलिस चौकी के पास परमिशन लेकर अपना स्टॉल लगा लेता है, और स्टॉल का नाम डॉक्टर चाय वाला रखता है, राज के आसपास भी दो स्टॉल रहते हैं, राज के पास एक ग्राहक आता है और कहता है बाईया चाय कितने की है बाईया 20 रुपे की एक चाय है इतनी महंगी चाय ऐसा क्या है इस चाय में बाईया ये एक हरबल चाय है जिससे शरीर में बहुत से रोक ठीक हो जाते हैं राज के स्टॉल का नाम पढ़कर काफी ग्राहक उसकी तरफ आते हैं पर चाय का दाम सुनकर और उसकी बात सुनकर हसने लगते हैं पर एक दिन एक रॉक स्टार रॉकी अपनी कॉंसर्ट में गाना गाने के लिए गोमती आता है और उसकी कॉंसर्ट में अभी दो दिन बचे हो यह बहुत सारे परिशानियों और रोगों को ठीक कर देती है। हाँ सर आप एक बार ट्राइ करके तो देखो। ठीक है तो तुम मुझे एक कप ऐसी चाय पिलाओ जिससे मेरा गला ठीक हो जाए। सर आप ये चाय पिएंगे तो आपका गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये कहकर रॉकी अपनी रॉक कॉंसर्ट खतम करके चला जाता है। रॉकी की वज़स से चाय वाला बहुत फेमस हो जाता है। और इसी वज़स से एक पुलिस वाला उसकी स्टॉल पर पहुँच जाता है। और कहता है। मेरी तव्यत खराब हो गई है और मेरा कलावी बैठा हुआ है। तू क्या कर लेगा। सर आप एक बार मेरी चाय पीके देखो आपकी तव्यत बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएगी। जी सर मैं ये डॉक्टर का नाम हटा लूँगा पर इसके पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है। क्या कहानी है मुझे भी बताओ। सर मेरे बाबा यहाँ चाय बेच बेच कर बहुत से लोगों की तवियत सही करते थे। इस वज़े से मैंने इस दुकान का नाम ही डॉक्टर चाय वाला रख दिया था। पर आप कहते हैं तो नाम चेंज कर दूँगा और बाबा के नुस्कों की चाय नाम रख दूँगा। बैठ जाता है और उसकी आवाज लड़कियों जैसी हो जाती है। अवाज बिल्कुल ठीक हो जाएगी तो मुझे बताओ मैं जाकर अभी उसकी चाय पीता हूँ। जी सर मैं बिल्कुल पक्का हूँ और मैं ले चलता हूँ आपको उस चाय वाले के पास और आप उसकी चाय पी के देखना आपकी अवाज बिल्कुल ठीक हो जाएगी। प्रकाश राज चाय वाले के पास बहुँशते हैं और इसको देखते हैं और तुरंट पहचान लेते हैं और कहते हैं आरे तुम तो वही लड़के हो जो मेरे पास इंटर्व्यू के लिए आये थे जी हाँ मैं वही हूँ बताईए मैं आपकी एक ऐसे साहिता कर सकता हूँ पल में आपकी आवास पहले जैसी हो जाएगी राज प्रकाश राज को एक स्पेशल चाय बना कर देता है प्रकाश राज वो चाय पी ही रहा होता है तभी वहां पर राज की दुकान तोड़ने वाले लोग आ जाते हैं राज उनको देखकर घबरा जाता है तभी प्रकाश आज अपनी आवाज सुनने के बाद इतने खुश हो जाते हैं कि वो राज से कहते हैं कि आज से ये दुकान कोई भी यहाँ से हटा नहीं सकेगा और मैं तुम्हें पैसी दूँगा ताकि तुम एक अपनी बहुत बड़ी खुद की दुकान खोल सको जिसका उधगाटन करने मै खुद आओंगा